नालंदा जिले के हर्नौत थाना चत्र अंतरगत हर्नौत बाजार एस्थेत पटेल नगर महला में आग लगने से एक किराना दुकान में लाखो रुप्यों का संपत्ती जलकर नुकसान हो गया दरसल अगलगी की घटना अजय कुमार के किराना दुकान में हुई है दुकानदार अजय कुमार ने बताया की किराना दुकान घर में ही संचालेत किया जाता है सोंबार की रात्री करीब 10 बजे दुकान बंद करके घर के पीछले हिस्से में सोने चले गए और मंगलवार की अहले सुबह दुकान से धूआ निकल रहा था जिस पर परोसियों की नजर गई परोसियों ने सोर मचाई और दुकान में लगी आग धीरे-धीरे मकान के अन्ने हिस्सों में फैलने लगी अगलगी की सूचना अस्थानिय थाना को दी गई वहीं मौके पर पहुची दमकल की गाली और अस्थानिय लोगों की मदद से करीब तीन घंटे बाद आग पर काबू पाया गया तब तक दुकान और घर में रखा सामान पूरी तरह से जल कर खाक हो गया पिडित ने बताया कि अगलगी की घटना में करीब आठ से दस लाग की समपत्ते का नुकसान हुआ है आसंका ब्यक्त की जा रही है कि स्वाट सर्किट के कारण दुकान में आगलगी है वह घटना की जानकारी मिलने के उपरांत हरनौत अंचल अधिकारी एबम अस्थानिये पारसत सहीत थानाद्यक्च दलवल के साथ मौके पर पहुँचे हरनौत थनाध्यक्ष मुहम्मद अल्बूत तालीव अंसारी ने बताया कि आग लगने की सूचना मिलने के उपरां तीन चोटी बड़ी दमकल की गारियों को मौके पर भेजा गया और कली मसकत के बाद आग पर काबू पालिया गया है पिडित परिवार नुकसान के आकलन में जुटा हुआ है आवेदन मिलने पर अग्रिम आगे की कारवाई की जाएगी आपको बताते चले की गर्मी का प्रकोप जिस प्रकार से बढ़ता जा रहा है उसी प्रकार से अगलग में आगलगने से लाखो रुप्यों के संपत्ती का नुकसान हुआ